Welcome to RSP world. ज्योतिष, आध्यात्म, vastu, feng shui, colour and stone therapy की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, कमेंट में अपनी बात जरूर लिखें। Thank you.
नमस्कार व्यूअर्स, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए जन्म कुंडली कैसे देखें का पार्ट 12। तो देखिए इस वीडियो को और सीखिए नई जानकारियों को, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं आप तो। तो चलिए सीखते हैं। इस वीडियो में हम मैं आपको बताने वाला हूं चार मुख्य कुंडलियों के बारे में। देखिए, कुंडलियां तो और भी बहुत सारी होती हैं अलग-अलग प्रकार की, लेकिन जो चार कुंडली ऐसी है जो हमें मुख्य रूप से काम आती है, वो कुंडलियां मैं आपके सामने यहाँ इस वीडियो में लेके आया हूँ। वो कौन-कौन सी होती है उससे समझ लीजिए। तो देखिए, पहले नंबर की लग्न कुंडली, दूसरे नंबर की सूर्य कुंडली, तीसरे नंबर की चंद्र कुंडली और चौथे नंबर की नवमांश कुंडली होती है। अब ये कुंडलियाँ अलग-अलग क्यों है, इनका क्या कारण है वो समझिए। देखिए, यहाँ पे जो मैंने लग्न कुंडली ये पहले नंबर की बनाई है, यहाँ लिखा है लग्न कुंडली। तो लग्न कुंडली से आप आपके बारे में जानेंगे, आप कैसे हैं, आपके साथ क्या होगा, क्या राजयोग है, क्या दोष है। तो लग्न कुंडली, लग्न मतलब शरीर, और शरीर किसका, आपका शरीर। तो आप आपके बारे में जानेंगे लग्न कुंडली से। उसके बाद देखिए मैंने नीचे क्या लिखा है यहाँ पे, सूर्य कुंडली। तो ये जो सूर्य कुंडली होती है, सूर्य का संबंध होता है हमारा ज्योतिष में पिता के साथ। तो आपके पिता के बारे में जानेंगे। देखिए, मैंने आपको मेरी पिछली वीडियोस में एक चीज़ बताई थी कि किसी जातक की अगर कुंडली ना हो तो पहली संतान की कुंडली से जातक के माँ और बाप दोनों की कुंडली बन सकती है, ठीक है। तो किसी की अगर पिता की कुंडली बनकर आएगी तो उसे सूर्य कुंडली का नाम दिया जाएगा, क्योंकि सूर्य होता है पिता। तो यहाँ पे ये सूर्य कुंडली का एक मैंने प्रारूप बनाया है यहाँ पे कि किसी की कुंडली अगर बनेगी तो वो सूर्य कुंडली के नाम से जानी जाएगी। अब वो कैसे बनेगी किसी की पिता की कुंडली या माता की कुंडली, ये मैं आगे के वीडियोस में आपसे चर्चा करूंगा बनाकर। वो थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा क्योंकि आपको सीखना पड़ेगा। अब देखिए, थर्ड नंबर पे मैंने यहाँ पे चंद्र कुंडली बनाई है। तो चंद्र का संबंध किससे है, माता से है। तो यहाँ पे किसी की अगर माता की कुंडली बनेगी, माँ की कुंडली बनेगी, तो वो चंद्र कुंडली इस तरीके से बनेगी यहाँ पे चंद्र कुंडली, ठीक है। तो ये लग्न मतलब आपकी खुद की कुंडली, सूर्य मतलब आपके पिता की और चंद्र मतलब आपके माता की कुंडली। अब देखिए ये चौथी कुंडली जो है नवमांश कुंडली, इसको समझ लीजिए ये क्या होती है। तो नवमांश कुंडली का जो उपयोग है वो हम तब ही करते हैं, इसका इसका जनरली उपयोग होता नहीं है। आपके पास कोई भी जब जातक कुंडली दिखाने आएगा तो उसकी नवमांश कुंडली आपको कभी भी नहीं देखनी है।
आपको चंद्र और सूर्य की तो आप देखोगे नहीं, क्योंकि आप उसके, वो तो खुद आएगा आपके पास, माता पिता तो आएंगे नहीं। तो यहाँ पे चंद्र कुंड, चंद्र सूर्य नहीं, आप तो उसकी लग्न कुंडली से ही उसके बारे में सारी चीजें बताओगे। लेकिन ये नवमांश, नवमांश कुंडली को आपको जब भी देखना है जब किसी चीज की डीप में स्टडी करना हो, मतलब गहराई से अध्ययन करना हो। नवमांश कुंडली कैसे काम करती है इसके बारे में मैं एक डिटेल में बड़ा वीडियो बनाऊंगा आगे चल के, उसमें आपको समझाऊंगा। अभी आप ये समझिए कि अगर किसी की डीप स्टडी करना है, एकदम गहराई से कुछ खोद कर निकाल कर उसके बारे में बताना है, तो यहाँ पर आपको नवमांश कुंडली देखना पड़ती है कि जो घटना जातक आपसे पूछ रहा है, मैंने यहाँ पे नीचे नोट में घटनाएं लिखी हैं वो बता दूंगा, तो उसके बारे में डीप नॉलेज आपको नवमांश कुंडली में जाकर निकल कर आ जाएगा। लेकिन देखिए इतने डीप में कोई जाता नहीं है, कोई पूछता भी नहीं है जब हमारे पास कोई कुंडली लेकर आता है तो। ये तो वहां पे बात अड़क जाती है कि कोई मर रहा है बिल्कुल, जिसकी जान ही जा रही है, या मतलब इस उदाहरण से समझ जाइए कि बिल्कुल ऐसी कंडीशन बन गई है कि अब तो नवमांश देखना ही है, तो यहाँ पे फिर नवमांश कुंडली को देखना पड़ता है। अथवा 95, 95 नहीं 99% जो भी घटनाएं, जो भी चीज़ें हैं वो रत्न, दान, राजयोग, दोष, भविष्य फल, ग्रहों का शुभ होना, शुभ होना, दृष्टि, डिग्री, सारी चीज़ें आपको लग्न कुंडली से ही पता चल जाएगी 99%। तो फिर नवमांश आपको क्यों देखने की जरूरत पड़ेगी? नहीं पड़ती जरूरत। मैं भी बहुत कम नव, मेरे पास ऐसे केस आते हैं जिसमें मुझे नवमांश कभी देखना पड़ता है, बहुत कम केस आते हैं इसमें। अगर मैं मेरी बात करूँ तो मेरे को साल भर में एक या दो ही ऐसे केस आते होंगे जिसमें मुझे नवमांश देखना पड़ता है, अदरवाइज नवमांश नहीं देखना पड़ता। आप समझ लीजिए कि मुझे जो मुझे 5 साल का एक्सपीरियंस ज्योतिष विज्ञान में है, तो मुझे साल भर में एक या दो बार ही देखना पड़ता है। तो पूरा कैलकुलेशन में लग्न कुंडली से देखकर बता देता हूँ और वो मैच होता है, वो बिल्कुल सच बैठता है उनके ऊपर, और जो भी चीज़ें बताता हूँ उससे उनको परफेक्ट मैचिंग हो जाती है। तो आपको भी लग्न कुंडली ही देखना है अभी, नवमांश में बाद में वीडियो बना दूंगा। अब मैंने नीचे क्या लिखा है समझ गए ना आप। नवमांश मतलब किसी भी चीज़ का गहराई में जाके अध्ययन करना, डीप नॉलेज निकालना, बाल की खाल निकालना सीधी सी लैंग्वेज में। अब मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है नवमांश कुंडली, यहाँ पे सामने लिखा है जन्म कुंडली के सॉफ्टवेयर में जब जन्म कुंडली जन्म जब जन्म लग्न कुंडली बनकर आती है उसके साथ ही ऑटोमेटिक नवमांश कुंडली का निर्माण हो जाता है। उसमें कौन सा लग्न बनेगा इसका पता नवमांश कुंडली छपने के बाद लग जाता है। नवमांश से हमें केवल किसी भी चीज़ का गहराई से पता लगा सकते हैं, जैसे कि शिक्षा, एजुकेशन, शादी, मैरिज, सुख सुख सुविधाएं, वाहन, व्हीकल, प्रॉपर्टी, रोग, ऋण और आदि। सामान्यतः नवमांश कुंडली आ, मैं ये ये सारी चीज़ों के बारे में या मतलब हम निकाल सकते हैं, किसी किसी की डीप नॉलेज करना हो, डीप स्टडी करना हो, कैसी एजुकेशन, शादी, सुख सुविधा है, प्रॉपर्टी, रोग, ऋण, इनका डीप स्टडी करना है तो हमें नवमांश देखना है, अदरवाइज लग्न कुंडली से हमारा काम हो जाएगा। उसके बाद नव सामान्यतः नवमांश कुंडली नहीं देखी जाती है, केवल जन्म लग्न कुंडली ये वाली, इसी से जातक का जीवन पूरा देख लिया जाता है। तो देखिए मैंने वही बात लिखी कि यहाँ पे नवमांश बहुत कम केसेस में यूज होती है, अदरवाइज जन्म लग्न कुंडली से ही आपका पूरा काम हो जाता है। कैसे बनेगी, देखिए सूर्य कुंडली, चंद्र कुंडली, ये दोनों तो लग्न कुंडली को देखकर आपको बनाना है। कैसे बनाना है मैं आगे की वीडियोस में आपको सिखाऊंगा कि माता की कुंडली और पिता की कुंडली लग्न कुंडली से बनाना है कैसे। लेकिन देखिए नवमांश बनाना नहीं पड़ती है। अगर आप किसी कंप्यूटर सॉफ्टवेयर या मोबाइल के सॉफ्टवेयर से कुंडली बनवाते हैं या बनाते हैं तो उसमें ऑटोमेटिक ही नवमांश कुंडली बनकर आ जाती है, छपकर आ जाती है। देखिए मोबाइल में तो बहुत कम होता है, मोबाइल के सॉफ्टवेयर में मैंने ज़्यादातर ये फैसिलिटी देखी नहीं है, लेकिन हाँ कंप्यूटर के जो सॉफ्टवेयर होते हैं जैसे कुंडली फाइव पॉइंट फाइव प्रो, इस टाइप के जो कुंडली फॉर विंडो, इस टाइप के जो सॉफ्टवेयर होते हैं उसमें ज़रूर से नवमांश कुंडली बनकर आती है। उसमें सेकंड पेज पे जब डिटेल खत्म होती है, जब कुंडली आती है ऐसी चौकड़ियाँ बनी रहती है, तो उसमें एक चौकड़ी वहाँ पे नव, नवमांश कुंडली की बनी रहती है और एक कुंडली और बनी रहती है उसमें निरायन भाव चलित कुंडली, वो भी वहाँ पे बनी हुई रहती है। अब वो इतने यूज़ में आती नहीं है, नवमांश भी इतने यूज़ में नहीं आती, इसलिए मैंने यहाँ पे जो मेन चीज़ है वो आपको बता दी यहाँ पे। तो यही वीडियो में यही बताना चाह रहा था कि जो चार तरह की कुंडली हमारी होती है वो मेन होती है और उसका यूज़ हम कब कब कर लेते हैं और किस किस उपयोग में ही आती है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दूसरों सभी के साथ शेयर कीजिए। पहली बार चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और आप ये ज्ञान दूसरों तक भी पहुंचाइए। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। पहली बार पहली बार ही अगर इस चैनल पर आए हैं, ये पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारी जो पुरानी वीडियोस है उन्हें भी देखिए, तभी आपको डिटेल पूरी अच्छे से समझ में आएगी। और मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए thank you, जय माता दी।
अगर आप भी अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं या दिखाना चाहते हैं और ओरिजिनल राशि रत्न और रुद्राक्ष खरीदना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।